गुड मॉर्निंग दोस्तों, मैं अश्विन हमारे यूट्यूब चैनल पे आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूँ। आज डेट है 24 मई और आज का करंट अफेयर लेके मैं तैयार हूँ। इसी के साथ शुरू करते हैं आज का करंट अफेयर। ये रहा पहला क्वेश्चन, राष्ट्रमंडल दिवस कॉमनवेल्थ डे कब मनाया गया? कॉमनवेल्थ डे कब मनाया गया? इसका जो राइट आंसर है वो होगा ऑप्शन फोर, चौबीस मई। चौबीस मई को कॉमनवेल्थ डे मनाया गया, जिसकी जो थीम थी वो थी delivering a common future, delivering a common future. बात की जाए कॉमनवेल्थ नेशंस के बारे में तो ब्रिटिशर्स ने जिन देशों में अपनी कॉलोनियाँ बनाई थी वो सारे देश कॉमनवेल्थ नेशंस के अंडर में आते हैं। इसकी जो स्थापना हुई थी वो 1931 में हुई थी। चलिए इसी के साथ बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में किस संगठन ने world economic situation and prospect report जारी की? इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा option second, United Nation. United Nation. इसमें वर्ल्ड की इकोनॉमिक सिचुएशन के बारे में बताया गया है। ये जो रिपोर्ट है इसमें वर्ल्ड की इकोनॉमिक सिचुएशन के बारे में बताया गया है। बात की जाए वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के बारे में तो इसकी स्थापना 1971 में की गई थी। इसका जो हेडक्वार्टर है वो है कोलोंजी स्विट्ज़रलैंड में। इसके प्रेसिडेंट हैं बोर्गे ब्रेंडे। बात की जाए reporters without borders, reporters without border ये जो संस्थान है ये freedom of information, freedom of information के लिए एक सेफ्टी गार्ड का काम करता है। इसका जो हेडक्वार्टर है वो पेरिस में है। इसके डायरेक्टर हैं क्रिस्टोफर डेलियोर। इसी के साथ बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। फोर्ब्स के अनुसार निम्नलिखित में से कौन दुनिया की सबसे ज़्यादा कमाई करने वाली महिला एथलीट बनी? इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा option second, Naomi Osaka. Naomi Osaka एक टेनिस प्लेयर हैं, ये जापान की हैं। सेरेना विलियम्स जैसा कि हम जानते हैं ये भी एक टेनिस प्लेयर हैं। सानिया मिर्जा, वीनस विलियम्स, ये सभी टेनिस प्लेयर हैं। इसी के साथ बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। हाल ही में वर्ल्ड बैंक ने कितने विकासशील देशों को 160 अरब डॉलर की मदद देने की घोषणा की है? तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन थर्ड, सौ। बात की जाए वर्ल्ड बैंक के बारे में, वर्ल्ड बैंक का हेडक्वार्टर वॉशिंगटन में है। इसके जो वर्तमान प्रेसिडेंट हैं वो है डेविड मालपास, जो तेरहवें नंबर के प्रेसिडेंट हैं, यूएसए के हैं। इसी के साथ बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर।
हाल ही में जारी काउंटर पॉइंट की रिसर्च के अनुसार भारत में फ़ोन बेचने के मामले में कौन सी कंपनी पहले स्थान पर है? बात की जाए राइट आंसर के बारे में, इसका जो राइट आंसर है वो है सैमसंग। सैमसंग एक साउथ कोरियन कंपनी है। बात की जाए शाओमी के बारे में, शाओमी एक चाइना की कंपनी है। जियो हमारे भारत की ही कंपनी है। वीवो भी एक चाइना की कंपनी है। इसके साथ बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। हाल भारत से सीमा विवाद के बीच किस देश ने हाल ही में नया मानचित्र स्वीकार किया? जैसा कि हम सभी जानते हैं, जो नेपाल है, नेपाल ने जो काला पानी क्षेत्र था भारत का, उसको अपने मानचित्र के अंदर दर्शाया था। इसके चलते भारत और नेपाल के मध्य विवाद की स्थिति आई थी। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन फोर नेपाल। इसी के साथ बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। हाल ही में आरबीआई ने रिवर्स रेपो रेट को 3.75 प्रतिशत से घटाकर कितने प्रतिशत कर दिया है? रिवर्स रेपो रेट, जैसा कि मैंने प्रीवियस वीडियो में आपको समझाया था, रिवर्स रेपो रेट यदि कोई बैंक अपने पैसे आरबीआई को देता है तो आरबीआई उसको उस पैसे के लिए जो भी ब्याज दर देगा उसको रिवर्स रेपो रेट कहते हैं। तो इसका जो राइट आंसर है वो होगा ऑप्शन फर्स्ट 3.35%। इसी के साथ बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। हाल ही में कौन सा देश दुनिया में पीपीई किट का दूसरा सबसे बड़ा निर्यातक बना? दूसरा सबसे बड़ा निर्यातक यह बना है ऑप्शन फर्स्ट भारत। बात की जाए पहला पीपीई निर्यातक की तो यह है चाइना। इसी के साथ बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। हाल ही में किस राज्य ने सबको रोज रोजगार योजना की शुरुआत की है? सबको रोजगार योजना, इस योजना की शुरुआत करने वाला राज्य है मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश। इसके तहत ज़रूरतमंदों को जॉब कार्ड बनाए जाएंगे और उनको रोजगार प्रदान किया जाएगा। इसी के साथ बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। खुडोल पहल का संबंध किस राज्य से है? ये जो पहल है इसका संबंध जिस राज्य से है वो है मणिपुर। मणिपुर। या ऑल एनजीओ से पहल जिसमें दैनिक एलजीबीटीओ समुदाय के लोगों को दैनिक वेतन और एड्स से प्रभावित लोगों को भोजन स्वास्थ्य सेवाएं प्रदान की जाएंगी। इसी के साथ बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ।
मई 2020 में खादी ग्रामोद्योग आयोग ने खादी के फेस मास्क विदेशी बाजारों में निर्यात करने का फैसला किया है। खादी ग्राम उद्योग आयोग के अध्यक्ष कौन हैं? इसके जो अध्यक्ष हैं वो हैं option first Vinay Kumar Saxena. Vinay Kumar Saxena. Khadi Gram Udyog की जो स्थापना हुई थी वो 1956 में हुई थी। इसका जो हेडक्वार्टर है वो है मुंबई में। चलिए इसी के साथ बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। 12 मई 2020 में श्यामला जी भावे का निधन हो गया। वे किस क्षेत्र की थी? श्यामला जी भावे का जो क्षेत्र था वो था संगीत, ऑप्शन फर्स्ट। वे हिंदुस्तानी व कर्नाटक संगीत दोनों में काफ़ी ज़्यादा एक्सपर्ट थी। चलिए इसी के साथ बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। 13 मई 2020 में फिक्की लेडीज़ ऑर्गेनाइजेशन के राष्ट्रीय अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया? इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा option third, John B Phukan. John B Phukan. बात की जाए F L O FICCI ladies organisation, इसका जो हेडक्वार्टर है वो न्यू दिल्ली में है। बात की जाए फिक्की की, federation of Indian chambers of commerce and industry, इसका फुल फॉर्म होगा। इसी के साथ बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। 14 मई 2020 में विश्व बैंक ने किस भारतीय अर्थशास्त्री को दक्षिण एशिया में जलवायु परिवर्तन और आपदा प्रबंधन के महत्वपूर्ण पद पर नियुक्त किया? इसका जो आंसर होगा वो होगा ऑप्शन थर्ड, आभास झा। आभास झा। ये जो पद है वो कार्यकारी प्रबंधक का है। आभास झा बिहार के हैं। 2001 में इन्होंने वर्ल्ड बैंक ज्वाइन किया था। बात की जाए वर्ल्ड बैंक के बारे में, वर्ल्ड बैंक की स्थापना 1944 में की गई थी। इसका संचालन 1945 में शुरू हुआ था। वर्तमान में इसके जो हेड हैं वो है डेविड मालपास, तेरहवें नंबर के हेड हैं। इसकी जो नई उपाध्यक्ष व मुख्य सलाहकार बनी हैं अभी अभी हाल ही में कार्मेन रेनहार्ट, कार्वेन रेनहार्ट। इसी के साथ बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। हाल ही में एनटीपीसी के नवीनीकरणीय ऊर्जा व्यवसाय के लिए किसके साथ समझौता किया गया है? इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा option second, O N G C. O N G C.
जैसे कि हम जानते हैं, वर्तमान में हमारे देश में दस महारत्न कंपनियाँ हैं, जिनमें से ये कुछ हैं। N T P C N T P C की बात की जाए तो national thermal power corporation limited स्थापना हुई थी 1975 में। इसका जो हेडक्वार्टर है वो है न्यू दिल्ली में। बात की जाए ओ एन जी सी के बारे में, oil and natural gas corporation, इसका जो हेडक्वार्टर है वो न्यू दिल्ली में है। बात की जाए B P C L, Bharat petroleum corporation limited, इसका जो हेडक्वार्टर है वो मुंबई में है। बात की जाए I O C L, Indian oil corporation limited, इसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है। चलिए इसी के साथ आज का वीडियो ख़त्म करते हैं। कल फिर मिलेंगे दोस्तों इसी समय। जय हिंद।